हेलो स्टुदेंट्स विल्कम टो ड्रायन आई टोपिक है हाउ टो ड्रोई रेगुला नुनागन इंस्क्राइब दीने सार्कल और थाद इन्सक्राइब दीने सार्कल मेफ़ीच करते हुए एक रेगुला नुना गन को हम आपको बातने बोला हूं तो सबसे पहले एक स्वीट आपर मजर्च änd नरे और मेरे कि और था रहा करते हैं तो मैंने पहले और यह रॉहां कैंड है सब्सक्राइब करने के लिए इसी horizontal line को by set करने बाला हूं तो by set करने के लिए तो यहाँ पर जो point R है से R point पर compass को बिठाते हैं और Q R जो line है इसी line का आधा से ज्यादा measure करते हैं और एकर यहाँ पर और एकर यहाँ पर drag करते हैं compass का जो line थे इसे को fix track के Q point में compass को बिठाके तो देखे हैं पर यहाँ पर र एकर यहाँ पर drag करते हैं तो देखिए यहाँ पर एक point मिल रहे और यहांप एक point अभी दोनो points को मिलाते ह makan एक line करते हैं तो यहाँ point A और point P, तो अभी point A और point O यह दोनो point का जो distancemost को। compass के help से measure करते हैं और यह कोंपास को बिठाके एक आर्क ट्राग करते हैं तो यहाँ प्वॉइंट ऐस तो अभी पॉइंट प्वॉइंट पी और स दोनों पाउर्ट को सिस्टस हैशा को मि भास के अलब से मेजर करते हैं और पी पॉंपस को बिठाके एक अर्क ड्रा करते हैं तो देखिए यहां पे एक पॉंपस मिल रहा है यह वहाँ पॉंपस का जो लेंद इसे को फिक्स ड्राक के टी पॉंपस को बिठाके एक अर्क यहां पे ड्रा करते हैं तो देखिए यहां पर एक प्वाइंट मिल रहा है यह प्वाइंट यू तो अभी प्वाइंट क्यू और प्वाइंट यू यह दोनों पाइंट के hopefully किया है है और यह प्वाइंट में पॉमपाख को भी ठाके इसी सार्कल को नाइनिकल पर्ट अमेरीट करते हैं यह 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और यह 9 तो देखिए हां पर पारफेक्ट मैज हो रहा है तो अभी नेमिंग करते हैं यह हो पॉइंट B, यह पॉइंट C, पॉइंट D, पॉइंट E, पॉइंट F, पॉइंट G, पॉइंट H, और यह पॉइंट I तो अभी जिदने सारा पॉइंट मिल रहे हैं सबको मिलाते हुए लाइन ड्रा करते हैं तो पहले पॉइंट A और पॉइंट I थांक्स पर वाचिंग में वीडियो प्लीज सब्सक्राब माई चैनल